हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं Jitendra Ajmera the crazy programmers की तरफ से। हमने हमारी एसक्यूएल क्वेरीज वाली वीडियो सीरीज कंप्लीट कर ली है। उन सारे वीडियोस के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अब हम कंटिन्यू करने वाले हैं Relational Algebra. ठीक है, देखिए सभी का तरीका अलग अलग होता है। कोई पहले Relational Algebra पढ़ाएगा एंड then उसके बाद में आपको एसक्यूएल क्वेरीज समझाएगा, लेकिन हमने पहले एसक्यूएल क्वेरीज वाला पार्ट कंप्लीट किया है ताकि आप प्रैक्टिकली क्वेरीज को रन करते हुए देखें और आपको उनका कंसेप्ट समझ में आए। एंड then उसके बाद में हमने Relational Algebra शुरू किया है। क्यों? क्योंकि relational algebra is nothing else, ये एक मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन है एसक्यूएल क्वेरीज का। ठीक है, यानी कि एसक्यूएल क्वेरीज के वीडियोस में हमने देखा था कि कैसे हम जो है, हमने जैसे माई एसक्यूएल सर्वर का जो हमने एप्लीकेशन इंस्टॉल किया था उस पर हम क्वेरीज लिख रहे हैं, हम टेबल्स बना रहे हैं, हम डेटाबेस बना रहे हैं, हम उन टेबल्स पे जो है क्वेरीज अप्लाई कर रहे हैं, लिख रहे हैं अलग अलग तरह की select, create, alter, modify, update, delete, इस तरह से कई सारे कमांड्स हमने लाइव रन करके देखे। ठीक है, लेकिन क्या हो अगर मैं आपको बोलूँ कि आपको एक डेटाबेस बनाना है तो उससे पहले आपको उसका एक फंक्शन तैयार करना है, यानी कि आपको उसका एक प्रोटोटाइप तैयार करना है, उसके अंदर सारे पॉसिबल ऑपरेशंस क्या क्या हो सकते हैं, किन किन ऑपरेशंस को वो डेटाबेस सपोर्ट करेगा, किस किस तरह की क्वेरीज वो एक्सेप्ट करेगा, इसके ऊपर आप एक पूरा प्रोटोटाइप बनाइए। अब आप सोचिए आपको खुद बैठ करके सारी क्वेरीज लिखनी पड़े, कितना टाइम लग जाएगा। चलिए ये तो फिर भी एक बार प्रोटोटाइप की बात हो गई। मैं आपको बोलूँ कि यार ये मेरा एप्लीकेशन ये कंप्लीट रन कर रहा है, इसके ऊपर मुझे नोट्स चाहिए। ठीक है, तो अब आप क्या करोगे, सब पॉसिबल जितनी भी क्वेरीज है वो सारी अप्लाई करोगे, इन सबको जो है आप राइटिंग फॉर्म में लिखोगे। जैसे कि सेलेक्ट का अलग से पूरा सेलेक्ट करके ये तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं, क्रिएट तो इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। अब आपको क्वेरीज लिखनी होगी, तो कुल मिला के इससे क्या हो जाएगा, प्रोसेस काफ़ी लेंदी हो जाएगा। जबकि उसके बजाय अगर हम Relational Algebra की बात करें तो ये इस काम को बहुत आसान कर देता है। Relational Algebra में हमारे जितने भी जो ऑपरेशंस होते थे, ठीक है, जैसे कि सेलेक्ट सेलेक्ट करना है, देन उसके बाद में क्रिएट करना है या फिर डिलीट करना है या ज्वाइन करना है, ये सारे जो ऑपरेशंस होते थे, ठीक है, इनको यहाँ पर एज ए ऑपरेटर की तरह शो किया जाता है। और ये ऑपरेटर के जो symbols है ये Greek लैंग्वेज से उठाए गए हैं, यानी कि इन symbols की मदद से जो है हम डिफरेंट टाइप ऑफ ऑपरेशन जो है शो करते हैं। एंड उसके अंदर जो हम कंडीशंस देते थे टेबल के ऊपर अप्लाई करने के लिए उनको हम रिलेशन बोलते हैं। तो यहाँ पे वही कंडीशन और रिलेशन जो है इंग्लिश लेटर्स के through A B C D R S X Y Z जैसे भी आप यूज़ करना चाहें उसके थ्रू जो है शो करते हैं। मोस्ट ऑफ तो इसे आर वन आर टू के जरिए भी शो कर सकते हैं या फिर आप आर एस क्यू इस तरह से भी शो कर सकते हैं। ठीक है, और इनका जो कंबाइंड फॉर्मेट होता है, यानी कि रिलेशंस एंड ऑपरेटर का जो कंबाइंड फॉर्मेट जो कि पूरा क्वेरी को शो कर रहा है, ठीक है, उसे जो है मैथमेटिकल फॉर्मेशन कहा जाता है, या फिर एक तरह से आप उसे फॉर्मूला बोल सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ देखें कि सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, इस क्वेरी की मदद से क्या होगा, स्टूडेंट नाम की जो टेबल है उसका सारा डेटा सेलेक्ट होकर के हमें शो हो जाएगा। ठीक है, तो ये तो मैंने क्वेरी लिख रखी, क्वेरी रन होगी। लेकिन यहाँ पे ये देखिए मैंने क्या किया है, सिग्मा स्टार स्टूडेंट, इसका मतलब क्या है, स्टूडेंट टेबल से सारा डेटा सेलेक्ट करके शो कर दो, ठीक है। कितना सिंपल हो गया। देखिए ऊपर एक पूरी क्वेरी और नीचे भी सेम क्वेरी, बस ये Relational Algebra में लिखी है। यहाँ पे सेलेक्ट के लिए मैंने क्या काम में लिया है, Greek सिंबल काम में लिया है, सिग्मा, ठीक है। स्टार एज इट इज आ गया, फ्रॉम लिखने की जरूरत नहीं पड़ी, सीधा टेबल जो है स्टूडेंट आ गया, ठीक है। तो कुल मिलाकर के क्या हुआ, क्वेरी को मैंने शॉर्ट फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया। तो ये Relational Algebra का पावर है, ठीक है। लेकिन Relational Algebra एसक्यूएल की तरह कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, यानी कि हम एसक्यूएल को जो अलग अलग एप्लीकेशंस हो गए, माई एसक्यूएल हो गया, ठीक है, एसक्यूएल सर्वर हो गया, ठीक है, ओरेकल हो गया, I B M D B two हो गया, इस तरह के एप्लीकेशन पे एसक्यूएल को हम रन कर सकते हैं, क्वेरीज उनकी लिख करके डायरेक्ट प्रैक्टिकल परफॉर्म कर सकते हैं। बट Relational Algebra ये एक टेक्स्ट ओनली लैंग्वेज है, एक थियोरेटिकल लैंग्वेज है। इसकी मदद से हम कहीं पे भी कोई भी प्रोग्राम रन नहीं कर सकते। यहाँ पे खाली बस सिर्फ और सिर्फ क्वेरीज का सिंपलर रिप्रेजेंटेशन दिखाने के लिए ही Relational Algebra काम में लिया जाता है। ऐसा कोई टूल नहीं जहाँ पे आप ये क्वेरी दे करके जो है ये वाला ऑपरेशन रन करवा लेंगे, ऐसा ऑप्शन अवेलेबल ही नहीं है, ठीक है। तो इन शॉर्ट ये सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट ओनली लैंग्वेज है जो कि इनको शॉर्ट फॉर्म में रिप्रेजेंट करने के काम में आती है। अब ऐसा क्यों, ठीक है, बहुत सिंपल सी बात है। अगर आप किसी डेटाबेस कंपनी में जॉब करते हैं ना, आपको आज बोला गया कि भाई ये वाला जो डेटाबेस का सेक्शन है, सपोज जैसे इसमें एक टेबल है, इस टेबल पे जितने भी पॉसिबल ऑप्शन हो सकते हैं सबका जो है नोट्स बना करके लेके आओ, तो आप सोचो आपको इतनी सारी क्वेरीज आपको लिखनी पड़ेगी, कितना टाइम लग जाएगा, कितना कन्फ्यूजन क्रिएट होगा और कितना बोरिंग टास्क लगेगा। उसके बजाय अगर उनको मैं इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकूँ, इन सिंबल्स की मदद से रिप्रेजेंट कर सकूँ, तो मेरा काम बहुत ही ज़्यादा आसानी से हो जाएगा, ठीक है। तो इन शॉर्ट Relational Algebra एक मैथमेटिकल लैंग्वेज फॉर्मेशन हम मान सकते हैं, जिसके अंदर Greek alpha Greek letters, English के लेटर्स एंड मैथमेटिकल symbols जो है इनका इस्तेमाल किया जाता है, जो ताकि हम डिफरेंट टाइप ऑफ क्वेरीज को यहाँ पे रिप्रेजेंट कर सकें। तो ये होता है Relational Algebra. मैं वापस रिपीट कर रहा हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ टेक्स्ट ओनली लैंग्वेज है, ठीक है। इसको आप प्रैक्टिकली रन नहीं कर सकते हैं। अगर इसको आपको प्रैक्टिकली रन करना है तो आपको इसको एसक्यूएल में कन्वर्ट करना होगा, ठीक है। तो अब शुरू करते हैं कुछ और बेसिक इन्फॉर्मेशन इसके बारे में जानना। सबसे पहले इसे 1970 के अंदर जो है एडगर फ्रैंक ने इन्वेंट किया था। उस समय वो आईबीएम में as a computer engineer work कर रहे थे एंड then उनके माइंड में जो कंसेप्ट थे एसक्यूएल को, मतलब डेटाबेस की लैंग्वेजेस को लेकर के, डेटा अरेंजमेंट को लेकर के, उसको उन्होंने Relational Algebra के फॉर्मेशन में रिप्रेजेंट किया, जो कि बाकी सबको काफ़ी पसंद आया और बहुत जल्दी ये कंसेप्ट काफ़ी फेमस हो गया। और उस समय तक अगर हम बात करें तो डेटाबेस जो था उसके लिए कोई प्रॉपर लैंग्वेज नहीं था, ठीक है। तो नॉर्मल ऐसे कमांड दिए मतलब लिखे जाते थे कि पूरे स्टूडेंट टेबल का डेटा सेलेक्ट किया जा सकता है, उसके बजाय डायरेक्ट यहाँ पे कमांड ये इस तरह से शो कर दिया गया, ठीक है। मैं जो कहना चाह रहा हूँ उसका मतलब ये है कि उस समय तक एसक्यूएल भी इतनी प्रॉपर फॉर्मेशन में मौजूद नहीं था कि भाई अभी जो हमने एसक्यूएल के डायरेक्ट कमांड अप्लाई किया और टेबल के ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म हो रहा, उस समय तक वो भी संभव नहीं था। उस समय तक तो सिर्फ और सिर्फ डेटा के अरेंजमेंट पे ही फोकस किया जाता था। लेकिन एक कंसेप्ट जब माइंड में आया कभी इस तरह से इनको रिप्रेजेंट कर सकते हैं ताकि फ्यूचर में कोई भी जब लैंग्वेज बने तो इन नोट्स का यूज़ करके लैंग्वेज क्रिएट करे, वही हुआ, ठीक है। इनका इस्तेमाल करके ही तो ये ऑपरेशंस बनाए गए, ठीक है। तो ये इसीलिए एक तरह से आप मान सकते हैं कि ये ब्लू प्रिंट है डेटाबेस के, ठीक है। तो ये 1970 में एडगर फ्रैंक ने इन्वेंट किया था, ठीक है, जब वो आईबीएम में वर्क कर रहे थे। अब अगर हम बात करें, जैसा मैंने बता दिया कि किसी भी रिलेशनल डेटाबेस को थियोरेटिकली रिप्रेजेंट करने के काम में आता है, ठीक है। जैसे जैसे हम आगे इसके जो और वीडियोस बनाएंगे, इनके डिफरेंट टाइप ऑफ ऑपरेशन हम आपको परफॉर्म करके दिखाएंगे, परफॉर्म यानी कि डिस्क्राइब करके दिखाएंगे, तब आपको ये समझ में आ जाएगा कैसे एक रिलेशनल डेटाबेस को थियोरेटिकली रिप्रेजेंट किया जा सकता है, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे आप खाली यहाँ पे भी देख सकते हैं, स्टूडेंट टेबल का, स्टूडेंट टेबल का सारा डेटा मुझे शो करना है, तो सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, तो ये तो क्वेरी हो गई प्रैक्टिकल जो एसक्यूएल में चलेगी, ये इसका थ्योरेटिकल रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। मुझे सपोज जैसे कि भाई आज मैं एक डेटाबेस कंपनी में जॉब कर रहा हूँ, मुझे टास्क दिया गया मुझे आज क्या क्या काम करने हैं, तो मुझे नोट्स प्रोवाइड कर दिए गए, तो वो नोट्स इस फॉर्मेट में दिए जाएंगे, ठीक है। तो अगर मुझे Relational Algebra का नॉलेज है जो बाय डिफॉल्ट मुझे होना ही चाहिए एज ए डीबीए इंजीनियर बनने के लिए, ठीक है, तो मुझे, मैं क्या करूंगा, मुझे इस फॉर्मेशन में नोट्स मिलेंगे और मैं उनके थ्रू डायरेक्ट क्वेरीज रन करूंगा। मुझे ये पता लग जाएगा देखकर क्या अच्छा भाई सेलेक्ट करना है, तो मैं different type of operation perform करूंगा। तो क्या होगा कि लंबे चौड़े बड़े बड़े जो है टेक्स्ट वाले कमांड लिख करके पेज बर्बाद करने से अच्छा है डायरेक्ट को शॉर्ट फॉर्मेशन में रिप्रेजेंट किया जाए। प्लस ये इंटरेस्टिंग भी रहता है, ठीक है, और इससे काम काफ़ी ज़्यादा आसान भी हो जाता है, ठीक है। तो यही होता है theoretically representation of any relational database, ठीक है। अब हम बात करें कि जैसा मैंने बता दिया कि इसके अंदर Greek symbols को एज ए ऑपरेटर काम में लिया जाता है। अब ऑपरेटर क्या है, ठीक है, सेलेक्ट कमांड हो गया हमारा, हमारा ज्वाइन कमांड हो गया, प्रेजेंट कमांड हो गया, इंटरसेक्शन हो गया, डिवीजन हो गया, ये सारे कमांड जो हम एसक्यूएल के अंदर रन करके देख चुके हैं, ठीक है, उन सबको जो है एज ए सिंबल्स की तरह रिप्रेजेंट किया जाता है, ठीक है। अभी मैं आपको आगे वाले पार्ट में बताऊंगा वो सारे सिंबल्स कौन कौन से हैं, ठीक है। सो अब दूसरा क्वेरी जो है मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन की तरह शो, शो होती है, ठीक है। कैसे, यहाँ देखिए, यहाँ पे खाली इतना सा लिखा हुआ है आर यू एस, ये पढ़ने में यू आएगा आर यू एस, ठीक है, बट ये यूनियन का सिंबल है और आर और एस जो है वो इंग्लिश के वर्ड्स है, यानी कि ये जो है ये Greek लैंग्वेज का पार्ट है और ये दोनों इंग्लिश वर्ड लैंग्वेज के पार्ट हैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने जो शो कर रखा है ये एक मैथमेटिकल फॉर्मूले की तरह लग सकता है, तो इसको मैं समझाता हूँ कि ये वर्क क्या कर रहा है। आर और एस जो है वो रिलेशंस हैं, रिलेशंस यानी कि सपोज जैसे दो टेबल्स है, स्टूडेंट और लाइब्रेरी, दो टेबल बनी हुई है, एक स्टूडेंट एक लाइब्रेरी। मुझे इन दोनों के डेटा का यूनियन करना है, दोनों टेबल को यूनियन करके मुझे दिखाना है, तो मैं क्या करूंगा, इधर लिख दूंगा स्टूडेंट, इधर लिख दूंगा लाइब्रेरी और बीच में सिंबल लगा दूंगा यूनियन। तो इससे क्या मुझे पढ़ के पता लग जाएगा इस सिंबल का मतलब क्या हो गया कि दोनों टेबल के डेटा को यूनियन करके शो करना है, ठीक है, तो यहाँ पे यही चीज़ मैंने लिखा कि आर और एस जो है वो रिलेशन हो गया, यू जो हो गया हमारा यूनियन ऑपरेटर हो गया। अब आप सोचेंगे सर आप तो रिलेशन कह रहे हो इन दोनों को, तो, तो जैसा हम हमारे स्टार्टिंग वीडियोस में बता चुके हैं रिलेशनल डेटाबेस के अंदर रिलेशन का मतलब टेबल ही होता है, क्योंकि टेबल के अंदर क्या होता है, कॉलम और रोज होती है, तो उनके इंटरसेक्शन से जो है जो डेटा बनता है उस डेटा के अंदर कोई ना कोई कनेक्शन होता है, यानी कि एक रो में जितना भी डेटा है वो आपस में इंटरकनेक्टेड है। इसीलिए जो है टेबल्स को रिलेशनल डेटाबेस के अंदर एज ए रिलेशन वर्ड दिया गया है। तो यहाँ पे रिलेशन का मतलब ही ये हो गया कि दोनों टेबल का यूनियन कर करके मैं डेटा शो कर सकता हूँ, तो ये यूनियन ऑपरेटर हो गया और आर एस एस जो है मेरे रिलेशंस हो गए। ठीक है, और जैसे जैसे हम Relational Algebra में आगे वीडियोस बनाना शुरू करेंगे आपको जो ये कंसेप्ट वो ज़्यादा समझ में आने लग जाएगा। बट कुल मिलाकर के इस तरह से शॉर्ट में मैंने एक मैथमेटिकल फॉर्मूले की तरह इसको रिप्रेजेंट किया। सोचो अगर मैं ये लिख करके दूँ पूरा कि भाई आज जो है स्टूडेंट और लाइब्रेरी टेबल के सारे डेटा का यूनियन करके तुम्हें मुझे शो करना है, ठीक है, इतना सब कुछ मैं लिख के आपको दूँ, फिर आप मुझे वो शो करके दिखाओ, ठीक है, उसके बजाय सीधा मैं आपको ये लिख के दे दूँ आर यूनियन एस, तो आपको पता लग जाएगा क्या करना। दोनों टेबल ली, यूनियन का कमांड लगाया, दोनों टेबल मर्ज हो गई, सही हो गया। ठीक है, तो आप सोचिए कितना लिखने में, मतलब टेक्स्ट कितना कम लिखना पड़ा मुझे। ठीक है, अभी हमारे लिए बहुत आसान है कि हाँ अभी क्या है, कितना सा तो टेक्स्ट लिखना है। आप प्रैक्टिकली सोचिए डेटाबेस कितने ह्यूज होते हैं। ठीक है, हमने क्वेरीज के अंदर आपको लाइव दिखाया है डेटाबेसेस कितने ह्यूज होते हैं। तो अगर उन सब के सारे पॉसिबल ऑपरेशन या कमांड्स अगर आपको मैं लिखने के लिए बोलूँ तो आप क्या करेंगे, सोचिए कितना टाइम कंज्यूम होगा। इसलिए जो है मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन सारे काम को बहुत ही ज़्यादा आसान बना देता है। ठीक है, अब हम थोड़ा सा और अगर आगे देखें तो इसके अंदर ये क्या करता है, एक या एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स को स्टेटमेंट्स को एज ए इनपुट लेता है एंड then एक प्रॉपर आउटपुट जनरेट करेगा। अब स्टेटमेंट क्या हो गया, ठीक है, या तो आप इसको रिलेशन भी बोल सकते हैं। कैसे, मैंने दोनों ही टेबल को जो है यूनियन करके शो कर दिया, तो यानी कि यहाँ पे इसने दो रिलेशन एज ए इनपुट लिए एंड एक आउटपुट जनरेट करेगा। उस आउटपुट का नाम जो होगा वो आर यूनियन एस ही होगा, यानी कि पहले आर और एस अलग अलग टेबल थी, बाद में जो टेबल शो हो रही है वो आर यूनियन एस हो गई। तो दो अलग अलग रिलेशन रिलेशन इसने एज ए इनपुट लिए एंड देन फाइनल एक कॉमन आउटपुट इसने जनरेट किया। ठीक है, और यहाँ पर स्टेटमेंट का क्या मतलब है, सपोज जैसे हमने यूनियन कमांड को रन करते वक्त आपको प्रैक्टिकल करके दिखाया था कि कैसे हम दो अलग अलग कंडीशंस को अभी यूनियन कर सकते हैं कि इस टेबल में से खाली ये डेटा सेलेक्ट करो, ये एक कंडीशन हो गई, क्वेरी हो गई, दूसरी टेबल में से स्पेसिफिक ये डेटा सेलेक्ट करो, ये दूसरी कंडीशन हो गई। इन दोनों कंडीशन का भी मैं यूनियन कर सकता हूँ। तो यहाँ पे जो कंडीशंस है ये स्टेटमेंट कहलाई जाती है Relational Algebra के अंदर, यानी कि एसक्यूएल में जैसे हम क्वेरी बोलते हैं या कंडीशन बोलते हैं, ठीक है, यहाँ पे Relational Algebra में उसे स्टेटमेंट बोला जाता है। तो आप in different type of relational algebra operators की मदद से आप अलग अलग स्टेटमेंट्स का भी जो है ऑपरेशन परफॉर्म कर सकते हैं और डायरेक्ट रिलेशनल टेबल्स का भी शो कर सकते हैं। ठीक है, इसमें ज़्यादा कंफ्यूज मत होइएगा।
अब आगे बात करें तो ये क्या करती है, एक तरह से जैसे मैंने बताया कि किसी भी डेटा को, डेटाबेस को क्रिएट करने से पहले भी Relational Algebra का इस्तेमाल किया जाता है ताकि ऑल ओवर डेटाबेस क्या होगा, कैसे वर्क करेगा वो शो किया जा सके, और किसी भी रनिंग डेटाबेस को भी अगर थियोरेटिकली रिप्रेजेंट करना हो तब भी ये काम किया जा सकता है, ठीक है। यानी कुल मिलाकर के Relational Algebra जो है वो एक तरह से एक, हम मान के चलते हैं कि एक टेक्स्ट ओनली रिप्रेजेंटेशन है कंप्लीट एसक्यूएल लैंग्वेज का, ठीक है। उसके अलावा कुछ चीज़ें मैं और बता दूं, Relational Algebra जो है वो आपकी एक प्रोसेसरल या फिर फॉर्मल लैंग्वेज है। अब ये क्या होता है मैं समझा देता हूँ। एसक्यूएल में हमने क्या देखा था कि डायरेक्ट हमें कमांड लिखना होता है और हमारा टास्क परफॉर्म हो जाता है, और वो कमांड के पीछे कितनी क्वेरी रन होगी हमें डिफाइन नहीं करना है। कैसे? सेलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट, यानी स्टूडेंट टेबल में से सारा डेटा शो करो। अब उसके लिए कौन सा लॉजिक अप्लाई करना है, कैसे मेमोरी एलोकेशन करना है, वो सब सिस्टम का हेडेक है। हमें तो डायरेक्ट क्वेरी देनी हो, हमें डेटा शो हो जाएगा। तो ये नॉन प्रोसेसरल है, यानी कि क्या चाहिए ये बताना है, कैसे करना है वो बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। ये कहलाता है नॉन प्रोसेसरल। लेकिन अगर Relational Algebra की बात करें तो एक प्रोसेसरल लैंग्वेज है, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आपको ये भी दिखाना पड़ेगा कि ये कैसे हो रहा है, ठीक है। यानी कि जो हो रहा है, जैसे आर यूनियन एस कैसे हो रहा है वो आपने शो कर, वो आपने क्वेरी के थ्रू दिखा दिया, लेकिन वो कैसे परफॉर्म होगा ये भी आपको ही शो करना होगा, ठीक है। तो इसलिए इसको प्रोसेसरल लैंग्वेज भी बोला जाता है। लेकिन इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है, जैसा कि मैंने पहले आपको बताया Relational Algebra सिर्फ टेक्स्ट ओनली लैंग्वेज है, ये कोई कंप्यूटर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है। तो यहाँ पे आपको कैसे करना है डिफाइन करने का मतलब ये नहीं कि पूरा प्रोसेसर डिफाइन करके बताना है, आपको स्टेप बाय स्टेप शो करना है कि ये टेबल्स हैं, इनके ऊपर ये ऑपरेटर अप्लाई करना है, देन ये आउटपुट जनरेट होगा, ये प्रोसीजर दिखाना है, ठीक है। क्योंकि वहाँ तो आपको स्टूडेंट टेबल का नाम ध्यान है तो आपको टेबल को शो कराने की भी जरूरत नहीं है, खाली डायरेक्ट टेबल का नाम दोगे एंड सारी टेबल हमारे सामने शो हो जाएगी, ठीक है। या कोई भी आपको ऑपरेशन डेटा इंसर्ट करने का भी ऑपरेशन करना हो तो भी डायरेक्ट बस टेबल नेम पे आप कर सकते हो एंड हो जाएगा, ठीक है। तो कुल मिलाकर के प्रोसीजरल नॉन प्रोसीजरल में बेसिक डिफरेंस क्या हो गया कि क्या करना है जब सिर्फ यही बताने की जरूरत रहे, ठीक है, और उसका वर्क यानी कि उसका शेड्यूल बताने की जरूरत ना हो तो वो प्रोसीजरल हो गया, ठीक है, सॉरी वो नॉन प्रोसीजरल हो गया। और जब कि भाई ये काम करना है वो इस तरह से करना है, ऐसे कंसेप्ट बताने पड़े तो वो हमारा जो है प्रोसीजरल लैंग्वेज। तो कुल मिलाकर के हमारा जो Relational Algebra जो है वो प्रोसीजरल या फॉर्मल लैंग्वेज के कंसेप्ट को फॉलो करता है, जबकि एसक्यूएल जो है वो आपके नॉन प्रोसीजरल लैंग्वेज के कंसेप्ट को फॉलो करती है। बट ये दोनों एक ही हैं, एसक्यूएल क्वेरीज का मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। हाँ, इसमें कुछ बाउंडेशंस हैं कि क्वेरीज काफ़ी सारी है तो हर क्वेरी का मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन अवेलेबल नहीं है। टोटल मिलाकर के नाइन ऑपरेशंस जो हैं उनका जो है हम Relational Algebra के अंदर मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन कर सकते हैं, ठीक है। एंड उनके मिक्स मैच से, उनके डिफरेंट टाइप ऑफ कॉम्बिनेशन से हम और भी क्वेरीज के मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन जनरेट कर सकते हैं। तो वो symbols क्या होते हैं, ठीक है, कौन कौन से होते हैं, ठीक है, अब हम वो देख लेते हैं। तो जैसा कि आप बोर्ड पे देख सकते हैं, टोटल टोटल मिलाकर के नौ तरह के जो है ऑपरेशंस होते हैं जो Relational Algebra में शो किए जाते हैं एंड इनके ही मिक्स एंड मैच कॉम्बिनेशन से और भी ऑपरेशन हम शो कर सकते हैं। तो मेजर ऑपरेशन ये नौ होते हैं, select, project, union, rename, set difference, Cartesian या फिर क्रॉस प्रोडक्ट, इंटरसेक्शन, डिवीजन और ज्वाइन ऑपरेशन। ठीक है, ये उनके सिंबल्स हैं जिनके थ्रू इन ऑपरेशंस को या operators को शो किया जाता है। ठीक है, सेलेक्ट का ये सिंबल है, प्रोजेक्ट का ये वाला है, यूनियन का ये, रीनेम का ये, सेट डिफरेंस का ये वाला, कार्टेशियन का ये वाला, इंटरसेक्शन का ये वाला, डिवीजन का ये वाला एंड ज्वाइन का ये वाला। अब इनके जो नेम्स हैं वो भी हम आपको बता देते हैं। इसे बोलते हैं सिग्मा, ये हो गया पाई जो सबको पता ही होगा। ठीक है, ये अपसिलोन है, ठीक है, लेकिन इसे हम यूनियन भी बोल सकते हैं, डायरेक्ट यू भी आप बोल सकते हैं। ठीक है, ये जो है ये है हमारा रो। ठीक है, ये कुछ कुछ स्मॉल पी की तरह दिखता है कर्सिव राइटिंग का, माइनस का माइनस ही है, क्रॉस का नाम क्रॉस ही है, इंटरसेक्शन। ठीक है, देखिए ये लगने में ईटा की तरह हो सकता है लेकिन एक्चुअली में ये इंटरसेक्शन का सिंबल ही है और इसको नेम भी इंटरसेक्शन ही दिया गया है। ठीक है, ये है डिवीजन के सिंबल्स। ठीक है, बाय डिफॉल्ट डिवीजन का कोई और नेम नहीं, डिवीजन सिंबल का नाम डिवीजन ही है। एंड ज्वाइन ऑपरेशन, देखिए ये जो टेबल, ये जो आपके जो छोटे से डब्ल्यू की तरह जो ऑप्शन दिख रहा है, ठीक है, इस सिंबल को नाम ही जो है ज्वाइन दिया गया है। ठीक है, तो ये सारे जो है टोटल मिलाकर के नौ operators हैं, इनके सिंबल्स हैं, उनके ओरिजिनल नेम्स इनके सामने लिखे हुए हैं। इनमें से जब हम ज्वाइन वाले में जाएंगे तो ज्वाइन में अलग अलग टाइप्स जो है वो मौजूद हैं, उस हिसाब से सिंबल में थोड़े बहुत चेंजेस आएंगे। ठीक है, एंड ये जो सिंबल्स हैं अगर हम इनका एक्यूरेट रिप्रेजेंटेशन देना चाहें तो वो थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है। ठीक है, लेकिन रेगुलर रेगुलर राइटिंग में अगर बात करें तो इतनी जो है एक्यूरेसी जनरेट नहीं की जा सकती। जैसे हम इसे पाई की तरह रिप्रेजेंट करते हैं लेकिन एक्चुअली में वो सिंबल इस तरह से दिखता है, ओरिजिनल सिंबल ऐसा होता है, लेकिन हम उसे एज अ पाई की तरह लिख करके भी हम उसे यूटिलाइज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि इसके जैसा रिपीटेड सिंबल और कोई नहीं है तो कहीं पर भी इश्यू क्रिएट नहीं होगा। तो ये है हमारे बेसिक operators, उनके सिंबल्स और उनके नेम। ठीक है, तो ये था पूरा complete concept about relational algebra. ठीक है, एक बार शॉर्ट में फिर से मैं बता देता हूँ कि किसी भी डेटाबेस के ऊपर जितनी भी तरह की क्वेरीज या ऑपरेशंस परफॉर्म किए जाते हैं, या तो हम डायरेक्ट उन्हें नॉर्मल टेक्स्ट लैंग्वेज में लिख करके, जैसे क्वेरीज लिखी जाती है लिख करके भी शो कर सकते हैं, या फिर हम क्या करवाना चाह रहे हैं वो भी हम बोल के बता सकते हैं। कैसे, मुझे दो टेबल का यूनियन कराना है तो मैं ये बोल सकता हूँ भाई इन दोनों टेबल का सारा डेटा मुझे यूनियन करके शो करो, या फिर मैं सीधा आर यूनियन एस कर दूँ। ठीक है, यानी कि तो मैं जैसे कि मैंने पूरा बोला वो बोलूँ पूरा, या फिर मैं ये कर दूँ खाली, तो उससे भी जो मैंने बोला वो समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो आप सोचिए कि कुल मिलाकर Relational Algebra कितना बेनिफिशियल है। ठीक है, ये टाइम सेव करता है, एफर्ट सेव करता है, और सबसे कमाल की बात तो ये है कि किसी भी डेटाबेस को बनाने में काफ़ी ज़्यादा कॉस्टिंग लग जाती है, फिनेंशियली भी, टेक्निकली भी, प्लस क्रिएटिविटी भी काफ़ी चाहिए होती है। तो इतना सब कुछ इन्वेस्टमेंट करने के बाद में अगर डेटाबेस में कोई कमी पेशी रहती है तो उसके लिए पूरे डेटा को फिर से मॉडिफाई करना होता है, ये बहुत ही ज़्यादा जो है टाइम कंज्यूमिंग टास्क हो जाता है। उसके बजाय Relational Algebra के थ्रू एक बार हम पूरी तरह से नोट्स या ब्लूप्रिंट बना सकते हैं डेटाबेस के, क्या क्या ऑपरेशंस होंगे वो शो कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा कि जो एक्चुअल कॉस्टिंग लगने वाली है वो बच जाएगी। जब ये पूरा जो आउटपुट जो ब्लूप्रिंट है वो अप्रूव हो जाएगा तब जाकर उसके डेवलपमेंट पे काम शुरू किया जा सकता है। तो ये जो है Relational Algebra का सबसे बड़ा फ़ायदा है।
अब आप सोचेंगे हम Relational Algebra क्यों पढ़ रहे हैं, ठीक है। It's not like ना कि सभी जनों को बस डायरेक्ट कोडिंग ही करने में इंटरेस्टेड होता है। कुछ लोग जो होते हैं वो प्रीलिमिनरी असेसमेंट या फिजिबिलिटी स्टडी भी करते हैं, यानी कि उसका जो है एक्चुअल डेवलपमेंट से पहले उसका एक तरह से डॉक्यूमेंटेशन। तो अगर हम रिलेशनल डेटाबेस को डॉक्यूमेंटेशन पार्ट में शो करना चाहें या थ्योरेटिकल में शो करना चाहें तो हमें Relational Algebra जो है वो आनी चाहिए, क्योंकि जब ये कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद में रिलेशनल कैलकुलस और डोमेन कैलकुलस जो है वो आएंगे, और ये भी आपके डेटाबेस के ही पार्ट हैं, तो उनके लिए आपको ये कंसेप्ट अच्छे से समझना होगा। तो हमारे जो आने वाले कुछ वीडियोज़ हैं, नौ से दस वीडियोज़ जो आएंगे वो Relational Algebra के ऊपर ही आएंगे, तो आप एक भी वीडियो मिस मत कीजिएगा। इसके लिए हमारे चैनल को अभी आप सब्सक्राइब कर दीजिए, हमारे चैनल को लाइक कर दीजिए, ताकि हर आने वाले वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे। हमने अभी तक जितने भी वीडियोस बनाए हैं उनके लिंक और उनके नोट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। इस वाले वीडियो के नोट्स के लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल हो जाएंगे। अगर आपका कोई भी डाउट है, कोई क्वेरी है, कोई सजेशन है, कोई फीडबैक है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके बता सकते हैं। The crazy programmers की तरफ से आज के लिए बस इतना ही।